आज मैं डोसा बना रही थी तो मम्मी ने कहा, मैंने कहा कि डोसा बनाना बहुत टफ काम है। मेरी मम्मी ने कहा कि ये तो बहुत आसान है, इसे तो बिना सीखे हुए लोग बना सकते हैं। मैंने कहा नहीं मम्मी, इसे जो अच्छे से सीखता है वही बना पाता है। फिर क्या था, मैंने मम्मी को टास्क दे ही दिया कि मम्मी ठीक है चलो तुम मेरे को एक डोसा बना के दिखा ही दो। उसके बाद से मेरी मम्मी फटाक से तैयार हो गई और मेरी मम्मी ने बोला कि डोसा बनाना कितना आसान है। तो ये देखो, सबसे पहले मेरी मम्मी ने जो जो सीखा था, मेरी मम्मी ने, मेरी मम्मी जो जो जानती थी वो सब स्टेप मेरी मम्मी ने किया। बट ये देखो मेरी मम्मी ने डोसा फैलाया कैसे है। इसके बाद से मेरी मम्मी ने तेल इसके ऊपर लगाया, न कि साइड में गिराया। और बस इसके बाद से इनको याद आया कि वो साइड में भी तेल लगाते हैं। और यहाँ पे मैं डोसा की वीडियो बना रही थी, अगर इसको आपको फुल ट्यूटोरियल चाहिए तो इसी वीडियो में आपको मिलेगा, तो वीडियो में बने रहिएगा और देखिएगा मम्मी डोसा बनाती कैसे है। इसके बाद से मेरी मम्मी ने इसके अंदर आलू लगाया, यानी कि जो इसका मसाला तैयार किया था वो डाला और इसे एक तरफ से दबाते हुए चारों तरफ से आलू फैला दिया। इसके बाद से इसे कर दिया फोल्ड इस तरीके से, और दोबारा इसे फोल्ड हो ही नहीं रहा था। फिर मेरी मम्मी ने हाथों का सहारा ले लिया। मम्मी तो होती ही ऐसी हैं, गर्मा गर्म किसी भी चीज़ को छू देती हैं, मेरा तो हाथ ही जल जाता, मैं तो ऐसा नहीं कर पाती। इसके बाद से मेरी मम्मी ने इसे थोड़ा सा थपथपा दिया।
हमको डोसा बनाने के लिए सिखा दो।
इसके बाद मेरी मम्मी ने कहा मुझे भी डोसा बनाना सिखा दो, और हंसने लगी, बोली तुम्हारे जैसा तो डोसा बन ही नहीं पाया, और बहुत हंसी। इसके बाद से मैंने कहा कि चलो ठीक है मम्मी, नहीं बन पाया बट फिर भी वीडियो में एक बार अपना ही डोसा दिखा दो। चलिए मैं आपको डोसा बनाना सिखा देती हूँ। तो सबसे पहले डोसा बनाने में लोग ये गलती करते हैं कि पानी तो तवे पे डालते हैं, इसे पोंछते भी हैं और गैस का फ्लेम मीडियम भी रखते हैं, लेकिन जब भी डो बनाने जाते हैं ना, डोसा का जो बैटर फैलाते हैं वो बैटर क्या होता है कि इस तरीके से चिपक जाता है। इसके बाद डोसा भी चिपक जाता है, ऐसे निकलता भी नहीं है। और ये देखिए जो मैंने डोसा बनाया वो कितना ज़्यादा क्रिस्पी दिख रहा है। तो इसी स्टेप को फॉलो करते हुए सबसे पहले मैंने यहाँ पे डोसा का बैटर मतलब चावल को फुला लिया था और साथ में यहाँ पे चने के दाल और थोड़ा सा मेथी डाल के इसको रात भर भिगो दिया था। सुबह में इसको पीस दिया था मिक्सी ग्राइंडर में डाल के। आप इसके बैटर के बारे में तो जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते तो ये वीडियो छोड़ के मेरी पुरानी वीडियो देखिए जो आई बटन पे आ रहा है। मैंने उसमें अच्छे से बताया है कि डोसा का बैटर कैसे तैयार करते हैं। इसके बाद से जब हम पीस लेंगे और पीसने के बाद एक बाउल में डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि मैं इस बैटर को ज़्यादा देर नहीं रखने वाली हूँ, मैं लगभग 10 मिनट के लिए रखूँगी जब तक कि मेरा इसका अंदर का मसाला तैयार नहीं हो जाता है। और बस इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और बढ़िया से मिक्स कर दिया है। और मैं इसको आपको एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, इसका जो डो है, जो मैंने बैटर बनाया है, उसे आप देख लीजिए कितने अच्छे से फ्लो कर रहा है। देख सकते हैं आप कितने अच्छे से फ्लो कर रहा है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी अपना बैटर बना के तैयार करना है। इसे मैं ढक के रख देती हूँ दस मिनट के लिए। अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा जीरा डाला है, साथ में यहाँ पे लाल मिर्च डाली है और प्याज डाला है। यहाँ पे लाल मिर्च की जगह आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने स्पाइसी के लिए लाल मिर्च डाली है। हल्दी पाउडर, काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच के करीब यहाँ पे मैंने किचन किंग मसाला लिया है। उसी में सभी मसाले आ जाते हैं और टेस्ट भी अच्छा लगता है। साथ में यहाँ पे आलू को मैश कर लिया था, नमक डाल दिया है, थोड़ा सा काला नमक डाल दिया है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और ये आलू भी भुन चुका है। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। अब हम चलते हैं डोसा बनाने। यहाँ पे मैंने एक तवा लिया है, इसके ऊपर तवा को अच्छे से गर्म कर लिया है। इसके बाद मैंने इसमें पानी का छिड़काव किया है और एक कपड़े से पोंछ लिया है। फिर गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। उसके बाद से धीरे धीरे मैंने बैटर को फैलाया है। देख सकते हैं कितने अच्छे से बैटर जो है फैल चुका है। अब इसके साइड साइड में मैं थोड़ा थोड़ा तेल लगा दूंगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, नहीं लगाना चाहते तो बिल्कुल ऑप्शनल है। ये ऐसे भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा और क्रिस्पी हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे तेल लगा दिया था और गैस का फ्लेम इस टाइम पे मीडियम कर देंगे क्योंकि इसे क्रिस्पी बनाना है। जैसे ही गैस का फ्लेम हम मीडियम करेंगे और तीन से चार मिनट वेट करने के बाद आप देखेंगे कि इस तरीके से इसमें क्रिस्पी जो है आ रहा है। तो अब हम जो मसाला बना के तैयार किए थे वो इसके ऊपर से हम लगा देंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो यार। और इसके बाद से मैंने डाल दिया इसमें प्याज। अब आप ये मत कहना कि इसमें टमाटर, हरी मिर्च, मूंगफली नहीं डाली, क्योंकि मैंने बहुत सारी डोसा की वीडियो बनाई है जिसमें मैंने सभी चीज़ डाल के दिखाया है। ये मैंने घर पे नॉर्मली बनाया था, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि आप लोगों को एक बार दिखा दूं, क्योंकि मेरे डोसा वाले वीडियो पे भर भर के कमेंट आता है कि एक बार और इस डोसा की रेसिपी को आप बनाएं। तो ये देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी डोसा बन के तैयार हो गया है। इसी तरीके से मैंने डोसा बना लिया है और बस एक प्लेट में सर्व कर दिया है। मैंने यहाँ पे सांभर नहीं बनाया है क्योंकि मैं सांभर के साथ नहीं खाने वाली हूँ। जब मेरा मूड करता है तभी मैं सांभर बनाती हूँ, ऐसे मैं बस चटनी के साथ ही एंजॉय करती हूँ डोसा। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।